सऊदी अरब ने पाकिस्तान को परमिशन दे दी है कि वो जितने भी लोग सऊदी अरब से छुट्टी आए हुए थे पाकिस्तान में, वो अब वापस जाके काम कर सकते हैं। दोस्तों, साथ ही साथ अगर बात करें, बांग्लादेश को भी परमिशन मिल गया है कि जितने भी लोग सऊदी अरब से छुट्टी गए थे जनवरी, फरवरी, मार्च महीने में, कोरोना काल के कारण वापस नहीं आ पाए थे, उन लोगों के लिए भी एम्बेसी के एम्बेसडर ने आपस में बातचीत की है और नियम कानून निर्धारित करके सऊदी अरब ने बांग्लादेश से उन लोगों को लाने के लिए 16 फ़्लाइट्स को मंजूरी दी है। जी हाँ दोस्तों, बांग्लादेश में लगभग जो आंकड़ा है पचास हज़ार लोगों का आंकड़ा था जो छुट्टी में आके वहाँ फंस गए थे, उन सबको वापस अपने काम पर सऊदी अरब जाने के लिए 16 फ़्लाइट को परमिशन दे दी गई है जो आज से स्टार्ट हो रही हैं। दोस्तों, साथ ही साथ पाकिस्तान की अगर हम बात करें, पाकिस्तान से भी लोग अपनी छुट्टी पर जा रहे हैं। अगर मैं अपनी ही कंपनी की बात करूं, मेरी कंपनी में जो ड्राइवर छुट्टी गए थे मेरे साथ और वो पाकिस्तान में थे, उन लोगों को कंपनी ने एक पेपर भेजा है, उनका एग्जिट री एंट्री जो था वैलिड था। कंपनी ने एक पेपर भेजा है, उस पेपर के थ्रू वो कंपनी में पहुंच चुके हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इंडिया की। इंडिया के लिए अभी सऊदी गवर्नमेंट ने परमिशन नहीं दी है। अब पता नहीं इन दोनों एम्बेसी एम्बेसडर हैं उनके बीच में क्या बातचीत हो रही है, क्या चीज़ है क्या नहीं। इंडियन गवर्नमेंट कोई कमी छोड़ रही है या सऊदी गवर्नमेंट परमिशन नहीं दे रही है या बहुत ज़्यादा कोरोना केसेस आने के कारण ऐसा हो रहा है। दोस्तों, वैसे तो जो पिछली न्यूज़ आई थी जिसमें सऊदी अरब ने तीन देशों के लिए टेम्परेरी समय के लिए फ़्लाइट्स बंद कर दी थी, जिसमें इंडिया का भी नाम था, लेकिन दोस्तों अभी ऐसा कुछ भी प्रमाण या ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है कि ये फ़्लाइट कब तक खुलेगी। दोस्तों, हवा में जो न्यूज़ चल रही है वो ये चल रही है कि ग्यारहवें महीने में शायद फ़्लाइट्स खुल जाएं उन लोगों के लिए जो लोग छुट्टी आए हुए हैं। अभी न्यूज़ आई थी वो विजिट वीज़ा के रिगार्डिंग आई थी, जिसमें सऊदी गवर्नमेंट ने कहा था कि जनवरी के बाद से हम जो है विजिट वीज़ा जो है स्टार्ट कर रहे हैं। दोस्तों, विजिट वीज़ा से एक बात सामने आती है कि जनवरी से कहीं ना कहीं नॉर्मल फ़्लाइट भी स्टार्ट हो रही है, जिससे लोग जो सऊदी अरब से बाहर रहते हैं उम्रे के लिए जा सकते हैं, क्योंकि अभी आने वाली चार तारीख से उम्रा स्टार्ट है, लेकिन सिर्फ डोमेस्टिक फ़्लाइट या जिन देशों की फ़्लाइट्स चल रही हैं वहाँ से लोग जाके उम्रा कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए बहुत सारे नियम कानून उनको फॉलो करने होंगे। तो दोस्तों, ऐसे बहुत सारे हमारे इंडियन भाई हैं जिनका इकामा ख़त्म हो गया है या फिर ख़त्म होने वाला है, लेकिन फ़्लाइट तो अभी स्टार्ट नहीं हुई है, तो वो अपना जो है इकामा या अपना वीज़ा कहाँ से एक्सटेंड कराएंगे या सऊदी गवर्नमेंट एक्सटेंड करेंगी, ये भी एक सवाल है। इसके ऊपर भी बहुत सारी वीडियो बन रही है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों, सऊदी अरब में जो अबशर अकाउंट होता है, अबशर अकाउंट के थ्रू ही जो है सब चीज़ें हुआ करती थी, लेकिन कोरोना काल में उन्होंने उसमें और ज़्यादा फैसिलिटी ऐड कर दी है।
कि आपको किसी भी फिजिकली किसी दफ्तर में ना जाना पड़े, चाहे वो किसी आम आदमी का अफसर अकाउंट हो या किसी कंपनी के कफिल का यानी मालिक का अफसर अकाउंट हो। उसमें ऐसी फैसिलिटी उन्होंने दे दी कि आप बिना किसी ऑफिस में जाए वहीं से ऑनलाइन अपने एंड्रॉयड फ़ोन से सारी सहूलतें ले सकते हैं और सारी जो सेवाएं दे सकते हैं। पिछले दिनों जो न्यूज़ आई थी उसमें सऊदी गवर्नमेंट ने कहा था कि भाई हमने अब तक इकामा बढ़ा दिया है, इन फ्यूचर बढ़े ना बढ़े इसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा था कि जितने भी ऐसे लोग हैं वो अपनी कंपनी से संपर्क करें। दोस्तों अल जवाजात की अगर बात करें, अल जवाजात के पेज पे सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन थे यही थे कि मेरा इकामा अगले महीने ख़त्म हो रहा है, पंद्रह दिन में ख़त्म हो रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे थे। और अब बात करें इंडिया की, इंडिया की फ़्लाइट अभी स्टार्ट नहीं, तो इंडिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अल जवाजात से ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं और उन सबको अल जवाजात ने एक ही जवाब दिया है कि भाई देखो, कोरोना के चलते चलते हमने जो है दो बार आपका इकामा तीन तीन महीने के लिए एक्सटेंड किया है, लेकिन अब सब जगह की फ़्लाइट स्टार्ट हो चुकी है लेकिन इंडिया की नहीं। तो अभी कहीं ना कहीं फिफ्टी फिफ्टी चांसेज है। तो उन्होंने जवाब में ये कहा है कि अगर आपका इकामा Expire हो रहा है तो आप जल्द से जल्द अपने कफिल से, अपनी कंपनी से संपर्क करें। हमने उनके बिजनेस अफसर अकाउंट जो ब्लू कलर का होता है, जो आम अफसर अकाउंट होता है वो ग्रीन कलर का होता है, उसका लोगो ग्रीन होता है, तो ब्लू कलर का जो बिजनेस अकाउंट है उसमें हमने ऑप्शन डाल दिया है कि वो सऊदी अरब से बाहर गए अपने किसी भी एम्प्लॉय का इकामा या एग्जिट रेंट्री बढ़ा सकते हैं। दोस्तों पहले सऊदी अरब से बाहर अगर कोई व्यक्ति होता था तो उसका इकामा रिन्यू नहीं किया जा सकता था। दोस्तों ये नियम कानून ऐसा नहीं था। आपके मालिक को आप फ़ोन करो, उससे बोलो मैं आना चाहता हूँ, मेरा इकामा बढ़ा दें, और वो अपने अफसर अकाउंट से बढ़ा सकता है। दोस्तों हम तो इंडिया में बैठे हैं, हमको तो अभी नहीं मालूम, या आप इंडिया में बैठे हो आपको नहीं मालूम कि सऊदी गवर्नमेंट आगे जो है वीज़ा फ्री में एक्सटेंड करेगी या नहीं। सऊदी अरब में जो आपका मालिक है उसको शायद पता हो, तो हो सकता है कि वो अभी आठ दस दिन वेट करे, पंद्रह दिन वेट करे आपका इकामा एक्सटेंड करने के लिए, क्योंकि हो सकता है सऊदी गवर्नमेंट भी एक्सटेंड कर दे। अगर उसको लगेगा कि सऊदी गवर्नमेंट एक्सटेंड नहीं करेगी तो वो अपने अफसर अकाउंट से जो है आपका इकामा एक्सटेंड करवा देगा। बाकी हरूफ वालों की बात करता हूँ, जितने भी भाई हरूफ वाले हैं जो अपने मालिक से भागे हुए हैं, जिनकी शिकायत हुई है, फटाफट से वो क्या करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके वो फॉर्म भरें या फिर अपनी इंडियन एम्बेसी से संपर्क करें, क्योंकि अप्रैल के महीने में बहुत सारे लगभग 500 के करीब ऐसे हरूफ वाले भाई लोग थे जिनको इकट्ठा करा गया और उनको एक स्पेशल फ़्लाइट के माध्यम से डिपोर्ट किया गया। और अभी भी ये मुहिम चल रही है, जितने भी हरूफ वाले भाई परेशान हो रहे हैं, आना चाहते हैं, इंडियन एम्बेसी से संपर्क करें, उनको एक स्पेशल फ़्लाइट में जो है डिपोर्ट किया जाएगा। सऊदी की फ़्लाइट कब स्टार्ट होगी, नया वीज़ा कब से लगना स्टार्ट होगा, या इकामा बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब लोग को पता चल गया होगा। और नए वीज़े वाले जिनका नया वीज़ा स्टैम्प हुआ है या फिर Expire हो गया भाई, वो जनवरी तक इंतज़ार करें।
जिनको कोई एजेंट बोल रहा है कि भाई ये वैकेंसी आई है, इसमें आप अपना काम लगा दो, तो भाई आप थोड़ा सावधान रहे, दिसंबर तक रुक जाएं, क्योंकि दिसंबर में अपडेट आने वाली है न्यू वीज़ा वालों के लिए। आप दिसंबर तक वेट करें, दिसंबर में जैसी भी नई अपडेट आती है उसके बाद आप किसी भी एजेंट से अपना काम कराएं, वो आपकी मर्जी है। एक बात आप अपने दिमाग में डाल लें, जब तक नॉर्मल फ्लाइट स्टार्ट नहीं होती, नॉर्मल फ्लाइट, तब तक न्यू वीज़ा वाले या जिनका वीज़ा लग चुका है या एक्सपायर हो चुका है, भाई वो बिल्कुल भी आने की मत सोचें, या किसी एजेंट के पास अपना पैसा पासपोर्ट फंसाने की बिल्कुल भी मत सोचें। ठीक है, आपको चाहे एजेंट कितना भी बोलता रहे, लेकिन आप अभी वेट करें। और अभी मैंने देखा है कि दुबई की भी बहुत सारी ऐसी वैकेंसी आ रही हैं जिसमें इंडियन लाइसेंस जो एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो पूरे गल्फ़ में जो दुबई का लाइसेंस है सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है बनाना, और वहाँ पे इंडियन लाइसेंस वाले को ले रहे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं दिमाग में एक बात खटकती है कि यार क्यों ले रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है। ठीक है दोस्तों, तो उसके पीछे की पूरी सच्चाई जाने। आप ये मत देखें कि इंडियन लाइसेंस पे दुबई बुला रहे हैं, तो पहले पूरी अच्छी तरीके से जानकारी आप प्राप्त करें। हो सकता है आपको किसी ऐसी जगह पे ड्राइविंग वीजे में बुलाया जा रहा हो जहां पर लाइसेंस की ज़रूरत ना पड़ती हो, पता चला आपको लेबर वीजे पे बुलाया गया और आपसे दो साल काम कराया गया और आप वापस ना आपका लाइसेंस बनाना कुछ। क्योंकि अगर बात करें दुबई का लाइसेंस इंटरनेशनल लाइसेंस होता है और उसको बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा पापड़ भी बेलने पड़ते हैं। जिन लोगों ने बनाया है भाई वो लोगों ने मुझको बताया, मैंने तो कभी इस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं करा है। अगर आपको कोई ऐसा प्रलोभन या इस तरीके की वैकेंसी आती है तो पहले ढंग से सोच विचार लें। अगर वीडियो में कुछ समझ नहीं आया आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके उसमें हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं, जिसका यूज़र नेम है हेल्पलाइन Mr Singh vlog और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टा और ट्विटर इस्तेमाल करते हो, Mr Singh vlogs user name है, वहाँ पर मेरे को फॉलो कर सकते हो। और दोस्तों चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, क्योंकि बेल आइकन दबाओगे तभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन पहुँच पाएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then bye bye.